लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले जूस वाले की दुकान पर अभी तक आपने प्लास्टिक स्ट्रॉ से जूस पिया होगा लेकिन सोचे अगर आपकी इस प्लास्टिक की स्ट्रा को बांस की स्ट्रॉ से बदल दिया जाएं तो ऐसा कारनामा अन्मान ध्वीप पर उगने वाले बांसों की मदद से हुआ है जी हाँ परियावरन की रक्षा करने और प्लास्टिक से चुटकारा पाने के लिए अन्मान में यूनिक और एको फ्रेंडली स्ट्रॉ बनाई है बास की प्रजाती और द्वीप सम्मूह पर ही पाई जाती है वर्तमान में भारतीय वेग्यानिकों द्वारा बॉटनिकल सर्वे आफ इंडिया बिये साई में बास को स्ट्रॉ के रूप में उप्योग करने का पता लगाने के लिए अधियान किया जा रहा है बास की इस प्रजाती को लगबग दो दशक पहले द्वी पर खो जा गया था इस प्रजाती की विशेश्टा है कि ये दिखने में काफी लंबी और पड़ती होती है साथ ही इसका बासेयों बासों की तुलना में काफी नर्म होता है वेग्यानिकों ने इसके लिए बांस के नोड्स को हटा कर बांस को छोटे छोटे टुकड़ों में काच दिया ये काम मैंने वल्या मशीनरी दोनों के साथ किया जा सकता है एक बार तने के काचने के बाद बांस के ठोस हिस्से को अलग कर दिया जाता है पोर्ट ब्लेयर के भी एसाई के अंडमान और निकोबार क्रेत्रिय केंदर में कार्यालय के प्रमुखलाल जी सिन्ग ने बताया की बांस की प्रजातियों को प्राक्रितिक रूप से घास के रूप में इस्तिमाल नहीं किया जा सकता था लेकिन पौधे की उपस्तिती और संद्वचना को देखने के बाद उन्होंने पाया कि कुछ बदलावों के बाद बांस को स्ट्रा के रूप में प्रयोग किया जा सकता है बांस घास का एक प्रकार है और यहां देशी प्रजातियां के रूप में द्वीपों पर पाई जाती हैं और इससे आसानी से भी उगाया जा सकता है डॉक्टर सिंग ने आगे बताया कि मैंने स्ट्रॉण इटमायू फैक्चरिंग के तहत पेटेंट कारया लेके साथ मिलकर पांच जार बांस के स्ट्रॉण नमूनों के और पर तैयार किये थे इस साल की शुरुआत में नई दिल्ली में आयोजित विश्व परियावरन दिवस समारों के दोरान प्रदर्शनी भी लगाई थी इसकी सबसे बड़ी आसियत है कि जब ये खराब हो जाता है यह मेटी में आसानी आसानी से मिल जाता है बिना परियावरन को नुकसान पहुंचाए साथ ही ये स्ट्रा बनाने में भी काफी सस्ते होते हैं इनकी लागत 50 पैसे पर स्ट्रा आती है और ये लंबे समय तक इस्तिमाल किये जा सकते है